नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋचा सिन्हा और मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जीवित्पुत्रिका व्रत से संबंधित, जिसको कि जितिया व्रत भी कहते हैं। प्रत्येक वर्ष अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को जीवित्पुत्रिका का व्रत किया जाता है और यह व्रत माताएं अपने संतान की लंबी आयु, सुरक्षा, उन्नति और स्वास्थ्य के लिए करती हैं। यह व्रत अत्यंत कठिन व्रतों में से एक माना जाता है, क्योंकि इसमें माताएं करीब करीब 24 घंटे से भी अधिक निर्जला रहकर इस व्रत को पूर्ण करती हैं। वैसे तो यह व्रत एक दिन का ही होता है, परंतु इसमें नियमों का पालन व्रत के एक दिन पहले अर्थात सप्तमी तिथि से ही प्रारंभ हो जाता है। सप्तमी तिथि को नहा खा होता है, अष्टमी तिथि को खरजुतिया का व्रत किया जाता है और नौमी तिथि को व्रत का पारण किया जाता है।
तो दोस्तों, इस वर्ष अर्थात 2024 में जीवित्पुत्रिका का व्रत प्रारंभ हो जाएगा 24 सितंबर मंगलवार के दिन से और 24 सितंबर मंगलवार के दिन सप्तमी तिथि होने से इस दिन व्रत का नहा खा किया जाएगा।
नहा खा वाले दिन महिलाएं सुबह सवेरे जल्दी उठ के स्नान आदि नित्य कर्म से निवृत्त होकर साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करती हैं। इसी दिन सर धो के नहा लिया जाता है और शुद्ध पवित्र हो लिया जाता है। इस दिन महिलाएं जो हैं सर्वप्रथम भगवान सूर्यदेव को अर्घ देती हैं और उनसे प्रार्थना करती हैं, अपने संतान की लंबी आयु एवं सुख समृद्धि की प्रार्थना करती हैं और इसके बाद विधिवत पूजा अर्चना करने के पश्चात jivitputrika व्रत करने का संकल्प लेती हैं। नहा खा वाले दिन अधिकतर जगहों पर एक ही समय भोजन किया जाता है। इस दिन का भोजन शुद्ध और सात्विक होता है। साथ ही अपनी पारिवारिक परंपरा के अनुसार इस दिन भोजन किया जाता है। इसके बाद अष्टमी तिथि को जीवित्पुत्रिका का निर्जला व्रत किया जाता है, जो कि इस वर्ष पड़ रहा है 25 सितंबर बुधवार के दिन। परंतु अष्टमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी 24 सितंबर को ही दोपहर के बारह बज के अड़तीस मिनट से और अष्टमी तिथि का समापन होगा 25 सितंबर को दोपहर के बारह बज के दस मिनट पर। परंतु उद्याव्यापनी अष्टमी तिथि 25 सितंबर को होने की वजह से इसी दिन जीवित्पुत्रिका का व्रत किया जाएगा। साथ ही जो जीवित्पुत्रिका की विशेष पूजा की जाती है वो शाम के समय की जाती है। चौघड़िया के अनुसार इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त होगा शाम चार बज के तैंतालीस मिनट से शाम छः बज के तेरह मिनट तक। इस बीच में आप जीवित्पुत्रिका व्रत की पूजा संपन्न कर सकती हैं। व्रत वाले दिन अर्थात अष्टमी तिथि को पूर्ण रूप से निर्जला व्रत किया जाता है। इस दिन शाम के समय प्रदोष काल में जुमूत वाहन भगवान और चीलों सियारों की विधिवत पूजा अर्चना की जाती है। तत्पश्चात कथा पढ़ी या सुनी जाती है।
और जीवित्पुत्रिका व्रत का पारण नौमी तिथि को किया जाता है।
नौमी तिथि अर्थात 26 सितंबर गुरुवार के दिन जीवित्पुत्रिका व्रत का पारण किया जाएगा।
पारण में नोनी का साग, मड़ुए की रोटी खाने का विधान है। इस प्रकार से तीन दिनों का व्रत पूर्ण होता है। अपने अपने पारिवारिक और क्षेत्रीय परंपरा के अनुसार थोड़ा थोड़ा सा व्रत का नियम जो है वो भिन्न हो सकता है, अलग हो सकता है। उम्मीद है आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, परिवारजनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। जय माता दी।